उत्तरप्रदेश चुनाओं को लेकर तमाम राजनीतिक दल तयारियों में चुट गए हैं एक तरफ पीचेपी में बैठकों का दोर जारी है तो सपा भी अपने सियासी समीकरन दुरुस्त करने में लगी हुई है अब कॉंग्रेस पार्टी भी चुनावी मोड में आने के तयारी कर रही है पार्टी महासची प्रियंका गांधी जुलाई में लगनों में डेरा डालने जा रही है इस पारे में यूपी कॉंग्रिस के उपाद्यक्ष विरेंदर चौधरी ने कहा कि प्रियंका गांधी पार्टी की वरिष्ट नेता रही है शीला कॉसल के घर जा रही है वहाँ पर भी रिनोवेशन का काम जा रही है उस खर को प्रियंका के जुरत के मुताबिक सेट किया जा रहा है उन्होंने चानकारी दी कि इस घर को पिछले 6 महीनों से रिनोवेट किया जा रहा है और अब प्रियंका गांधी के इस्तेमाल के लिए नुकूल बना दिया गया है प्रियंका गांधी की लखनव आने वाली खबर ने तमाम कॉंग्रिस कारेकरताओं को जोज से भर दिया प्रदेश सद्यक्ष अजय कुमार लल्लू ने तो पहले ही चुनाओं से पहले कॉंग्रिस की जीत का दावा कर दिया और कहा कि यूपी चुनाओं में कॉंग्रिस की जीत को लेकर पूरी तरह से बात इस सही है। अब देखना यह होगा कॉंग्रिस नेता जिस तरह से जीत की बात कर रहे हैं क्या चुनाओं में उनकी जीत होती है या नहीं। SPN 9 Newsroom Keyboard